दोस्तों, इनकम TAX के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट रिलैक्सेशंस दी गई हैं, साथ ही कुछ डेट्स एक्सटेंड हुई हैं जिनके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ताकि काफ़ी सारी एक्सटेंशन अभी रिसेंटली अनाउंस हुई थी, रिलैक्सेशन अनाउंस हुई थी, तो हो सकता है कि आपने कोई वीडियो मिस कर दी है या हमने कोई एक्सटेंशन मिस कर दी है, तो वो सभी चीज़ें इस वीडियो में आपको मिल जाएंगी। तो पहले हम सबसे इम्पोर्टेंट जो बात कर रहे हैं UDIN update करने की जो डेट है उसको काफ़ी समय पहले एक्सटेंड किया गया था और इस डेट को एक्सटेंड किया गया था 30 अप्रैल 2022 तक। तो अप्रैल मंथ चल रहा है, 30 अप्रैल लास्ट डेट है, इसे भूलिएगा नहीं। तो ये था हमारा फर्स्ट अपडेट। अभी हाल ही में काफ़ी सारी एक्सटेंशंस अनाउंस की गई हैं, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपनी उन एक्सटेंशंस के बारे में। फॉर्म टेन ए बी की जो डेट है उसकी डेडलाइन को एक्सटेंड किया गया है। फॉर्म टेन ए बी किस लिए है कि इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म आपको फाइल करना होता है अगर आप रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं और approval under section ten twenty three C twelve A and eighty G of income tax act, तो इसकी डेट को एक्सटेंड किया गया है 30 सितंबर 2022 तक। ठीक है, तो ये तो हमारी फॉर्म टेन ए बी की डेट हो गई। इसके साथ ही जो पैन एंड आधार की लिंकिंग की जो डेट है उसको तो एक्सटेंड नहीं किया गया था। क्या किया गया था कि आपकी जो पेनल्टी है उसमें कुछ रिलैक्सेशन दिया गया था। 31 मार्च आपकी पैन एंड आधार लिंकिंग की डेट है, तो इसमें आपकी थ्री मंथ्स के लिए, पहले थ्री मंथ्स के लिए तो आपकी जो पेनल्टी लगेगी वो पाँच सौ रुपये और उसके बाद हज़ार रुपये। लेकिन एक अच्छी बात भी थी, क्या इम्पोर्टेंट इसके अंदर निकल करके आया था प्रेस रिलीज़ के अंदर कि जो आपका पैन एंड आधार लिंकिंग अगर आपने नहीं करी तो पेनल्टी तो आप पर लगनी ही थी, साथ ही आपका जो पैन है ये कहा गया था कि वो इनऑपरेटिव हो जाएगा, यानी कि ना तो आप अपनी आईटीआर को वेरीफाई कर पाएंगे, टीडीएस आपका डबल रेट से डिडक्ट होगा क्योंकि आपका जो पैन है वो इनऑपरेटिव हो जाएगा। तो ये सब आपके जो कंसिक्वेंसेस थे जो आपको फेस करने पड़ सकते थे एक अप्रैल 2022 से, उसमें आपको एक्सटेंशन मिल गई, यानी कि अब एक अप्रैल 2022 से ये कंसिक्वेंसेस आप नहीं फेस करेंगे। अगर आपने पैन एंड आधार की लिंकिंग नहीं करी 31 मार्च 2023 तक, तो 1 अप्रैल 2023 से आपका पैन इनऑपरेटिव हो जाएगा। तो पैन इनऑपरेटिव होने की जो डेट है उसको इन्होंने एक्सटेंड किया 31 मार्च 2023 तक। तो अभी अगर आपकी आईटीआर वेरीफाई नहीं हुई है तो आप इजीली कर पाएंगे, अभी आपका पैन जो है वो वर्किंग रहेगा। बहुत ही इम्पोर्टेंट आपको जो यहाँ पे एक्सटेंशन दी गई थी, condonation of delay under section 119 sub section 2 sub clause B of filing form ten I C. तो टेन आई सी का फॉर्म आप कब तक फाइल कर सकते हैं? वो आप फाइल कर सकते हैं 30 जून 2022 तक। ठीक है, जो हमारा टेन आई सी का फॉर्म है वो आई फ़ाइल आपको करना है। कंपनी को require to submit ten I C on और before due date of return तक आपको ये फॉर्म सबमिट करना था, लेकिन पोर्टल पर कुछ परेशानी की वजह से हो सकता है कि आप ये सबमिट ना कर पाए हों, तो यहाँ पे आपको डिले अलाउ कर दिया गया। इसी के साथ हमारे एक और इम्पोर्टेंट रिलैक्सेशन है, relaxation from the requirement of electronic filing of application in form three C F. तो थ्री सी एफ के केस में भी आपको इलेक्ट्रॉनिकली आपको ये फाइल करना होता है, लेकिन यहाँ पे आपको ये रिलैक्सेशन दे दी गई है। इसकी फाइलिंग में भी जो आपको प्रॉब्लम्स आ रही थी पोर्टल पर। Applicant seeking approval under section 35 subsection 1 clause 2 to A3 of the Act में file the application in form 3CF। आप फिजिकली फाइल कर सकते हैं from the date of issuance of this circular, यानी कि जिस तारीख को ये सर्कुलर इशू हुआ है टिल 30 सितंबर, या फिर the date of availability of form number three C F for electronic filing on e filing website. तो अभी हो सकता है ई फाइलिंग में आपको वो इनकम टैक्स की वेबसाइट पे ये फॉर्म अवेलेबल ना हो, तो ये एक्सटेंशन आपके लिए कब तक लागू रहेगी? अगर ये फॉर्म अवेलेबल हो जाता है 30 सितंबर से पहले तो 30 सितंबर तो उस डेट तक आपको ये एक्सटेंशन अलाउ की जाएगी। अगर ये फॉर्म 30 सितंबर तक आपको जो है अवेलेबल नहीं होता पोर्टल पर, तो 30 सितंबर तक आप फिज़िकली भी इस फॉर्म को डिपॉजिट जो है करवा सकते हैं। अगर 30 सितंबर से पहले पोर्टल पर ये फॉर्म अलाउ हो जाता है तो उसके बाद इलेक्ट्रॉनिकली ही आपको ये फॉर्म फाइल करना पड़ेगा। तो ये कुछ रिलैक्सेशंस हैं, एक्सटेंशंस हैं जो आपके लिए लाई गई हैं। ये सभी इस वीडियो में मैंने आपके लिए कवर कर दी हैं। हो सकता है कुछ जो भी एक्सटेंशन है वो हम शेयर करना भूल गए हों, तो यहाँ पे हमने सभी को कवर कर दिया है।